तो देश कोरूना से लड़ रहा है, कोरूना के खिलाफ कुछ अच्छी खबरे, देश का मनोबल बढ़ाने का काम करती है और प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी पीच पीच में अपने संबोधन से देश को होसला ना हारने की नसीहत दे रहे है पर जो बाल की खाल न निकाले वो सियासत कैसी तो प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी के कोरूना पर संबोधन से पहली सियासत भी अपशुरू हो गई है और संबोधन के बाद भी सियासत जारी नहीं तारीख थी 20 अक्टूबर की नवरात्रों में मा भगवती की पूजा के बीच दोपहर एक बजे प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी का ये संदेश ट्रिटर पर आया तो देश को इंतजार था पीम मोदी के संबोधन का लेकिन सियासत की बेचैनी इस बात पर बढ़ गई कि पीम का संबोधन कहीं देश का दिल न जीत ले तो शाम चार बज कर 55 मिनट पर राहुल गांधी ने च्वीट किया और लगे हाथ पीम मोदी से ये भी पूछ लिया कि वो ये बताएं कि चीन को भारत की जमीन से कब बेदखल करेंगे इसे कहते हैं मान न मान मैं तेरा महमार 1962 में चीन के हाथो भारत की जमीन गवाने वाली कॉंग्रिस पाटी खुद तो कभी चीन को आखे नहीं दिखा पाई प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी को बार बार चीन को धमकाने वाली भाशा समझा रही है मानो पीएम मोदी कोरोना से जंग तो बाद में लड़ें पहले चीन से युद्धे छेड़ दे वैसे भारत के पराक्रमी युद्धा चीन से मोर्चा ले रहे हैं लेकिन राहूल गांधी का सियासी चश्मा उन्हें भारत का पराक्रम देखने नहीं दे रहा तो कोई क्या करे खैर तैय समय के मुताबिक पीएम मोदी आये कोरोना पर देश को महामरत्युन जय मंत्र दिया देवहारों को देखते वए देश के मुख्या का ये संबोधन उतरा ही जरूरी था जितना की पहली बार लॉकडाउन के वाद लेकिन पीएम मोदी के इस संबोधन में सियासत को उपदेश नतर आया कॉंग्रेस नेता और राजसबाद सांसत प्रमोद तिवारी ने कहा कि मोदी जी ने ये नहीं बताया कि सरकार क्या करने जा रही उन्होंने ये तो बताया देशवासियों को क्या करना है पर ये नहीं बताया कि वो देशवासियों के लिए क्या करने जा रहे है बस वही पुरा नाउप देश पीएम मोदी के संबोधन पर सीपीएम नेता सीता राम येचुरी ने कहा कि हमें उम्मीद थी कि पीएम मोदी अर्थविवस्था और बेरुजगारी पर बात करेंगे कोरोना से लडाई में पीएम मोदी के मंतर को ग्रे मंतरी अमिश शाह ने भी दोराया अमिश शाह ने ट्वीट करके कहा जब तक दवाई नहीं तब तक धिलाई नहीं कि अपील को अपने जीवन का मंतर बनाए और स्वयम को और अपने परिवार को शुरक्षित रखे एक संयुक्त वा संकल्पित भारत के रूप में हम इस आपदा से जीत सकते हैं सूचना प्रसाण मंतरी प्रकाश जावडेकर ने कहा कि प्रधान मंतरी के संबोधन से देश में नया विश्वास जगा है प्रधान मंतरी जी का संबोधन तेश्वासियों का एक हीत चिंतक और एक मार्ग दर्शक के रूप में बहुत एहम है मुझे लगता है देशवासी आज के संदेश को समझ गए है पर सवाल ये है कि विश्वास तो तब जगेगा जब कोई सुनेगा विपक्ष के लिए तो मानो अब कोरोना का संक्रमन कोई संकट रहा ही नहीं कोरोना तो जैसे इनका नाम सुनकर ही भाग जाएगा तो भला मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग की ज़रत ही क्या है तो विपक्ष के नेताओं को पीएम के संबोधन में खोट नजर आने लगा क्या करें आखिर सियासी मजबूरी है तो विरोध करना ज़रूरी है पर हम इन्हें ये जरूर बता दे कि पीएम मोधी ने अपने संबोधन में बीमारी से लड़ने के लिए वैक्सीन पर तयारी का भी जखिर किया बेरो रिपोर्ट जी मीडिया